के ऊपर देके सांस लेना पड़ता है क्योंकि वो फेफड़े फूल नहीं पाते। तो सबको एक छोटा सा टेस्ट बताता हूँ, वो ध्यान से सुन लो और अपने पांच पांच पड़ोसी को सुना देना। सांस धीरे धीरे खींच के लंबा लो, घड़ी हाथ में रखो और सेकंड की सुई दबा दो। फिर आपको ये देखना है कि आपका सांस कितने सेकंड रुकता है। नॉर्मल आदमी पैंतालीस चालीस सेकंड एक मिनट सांस रोक लेता है। सांस जितने सेकंड रोक लिया, सुबह शाम वो चेक करते जाओ, उतने ही सेकंड आपकी जो फेफड़े फेफड़े फूलने की कैपेसिटी है रोकने की, वो रेगुलर चेक करते जाओ दिन में दो बार या तीन बार। वो अगर घट नहीं रही तो कोई कोरोना नहीं है। कोरोना का आदमी तीन सेकंड भी सांस नहीं रोक पाएगा, सांस लेगा फिर निकल जाएगा, लेगा क्योंकि वो पूरा फूलता नहीं है। हम सांस फूला के और सांस रोक पा रहे हैं और फिर धीरे धीरे छोड़ पा रहे हैं, यानी फेफड़े फूल रहे हैं, पिचक रहे हैं, हमें कोई कोरोना नहीं है, नो टेंशन। ठीक है, तो बस ये टेस्ट कर लो, अपने रोज सांस रोक के देखो सुबह शाम। खांसी है कोई टेंशन नहीं, बलगम है कोई टेंशन नहीं, बुखार है कोई।
If anyone is thinking of taking any chances, just take a look at me. I'm in the intensive care unit. I can't breathe without this. They've had to sew that into my artery. I've got a cannula, another cannula, and a catheter. I'm actually ten times better right now than what I was before. I don't even know. I've lost count of the days. If anyone still smokes, put the cigarettes down, because I'm telling you now, you need your fucking lungs. And please, none of you take any chances. I mean it. Because if it gets really bad, then you're gonna end up here. Okay? Thank you for all your lovely messages. I really appreciate it. And my body is fighting this. I've not seen Richard, I've not seen the girls since Friday, and I'm just gonna fight this. So once again, don't take any chances.
मैं नगर परिषद सभापति हरिवल्लभ कल्ला सभी लोगों से अपील करता हूं कि आगामी इकतीस मार्च तक अति आवश्यक ना हो तो घर से ना निकले। जैसा कि आप सबको जानकारी है कि पूरे विश्व के तकरीबन एक सौ छियासठ देशों में कोरोना से हम जंग लड़ रहे हैं। उन देशों की तुलना में हमारा देश, हमारा राज्य Rajasthan और पर्यटन स्वर्ण नगरी Jaisalmer के लोग बहुत सावचेत हैं, जिससे ये वायरस उतना प्रकोप में नहीं फैल पाया है। इस बीमारी की रोकथाम ही बचाव है और इसके लिए सरकार ने जो एडवाइजरी जारी हो रही है उसका हमें निरंतर पालन करना है ताकि हम लोग इससे सुरक्षित रह सकें। इसके लिए नगर परिषद पूरे शहर में स्प्रे करवा रही है। भोंपू प्रचार और पैम्पलेट के जरिए लोगों को जागरूक किया जा रहा है कि हम इससे सावचेत रहें और अस्पताल में डॉक्टर इत्यादि भी अपनी सेवाएं निरंतर दे रहे हैं। मेरी आप सभी से ये अपील है कि अगर आप में ऐसे कोई लक्षण है, ऐसे लक्षण पाए जाते हैं तो खुद को घर में आइसोलेट करें और उसके साथ में डॉक्टर से परामर्श लेकर के सुरक्षित रहें, सावचेत रहें। जय हिंद, जय Jaisalmer.
सभी व्यापारियों से हमारा निवेदन है कि आप लोग अपना सभी प्रतिष्ठान बंद करें।
सभी व्यापारी Corona Virus को देखते हुए शहर में धारा एक सौ चौवालीस लगी हुई है, अपने अपने प्रतिष्ठान बंद करें और घरों की ओर प्रस्थान करें। सभी नागरिक बंधुओं, व्यापारी संगठनों से निवेदन है कि Corona Virus को देखते हुए शहर में धारा एक सौ चौवालीस लगी हुई है, अपने प्रतिष्ठान बंद करें और घरों की ओर प्रस्थान करें। सभी नागरिक बंधुओं, व्यापारिक बंधुओं से निवेदन है कि अपने प्रतिष्ठान बंद करें और घरों की ओर प्रस्थान करें। Corona Virus को देखते हुए शहर में धारा एक सौ चौवालीस लगी हुई है, प्रशासन का सहयोग।
आप सभी व्यापारियों से निवेदन है कि Corona Virus को देखते हुए सभी अपनी प्रतिष्ठान बंद करें। विशेष अनुरोध, अपने अपने प्रतिष्ठान बंद करके घरों की ओर प्रस्थान करें। आप सभी व्यापारी मंडलों से निवेदन है कि Corona Virus को देखते हुए अपने अपने प्रतिष्ठान बंद करके घर की ओर प्रस्थान करें। विशेष अनुरोध।
हेलो।
से नेगेटिव हुए हैं उनको छोड़ के करीब दो तीन की पुष्टि नहीं हुई है, बाकी लगभग बारह मान लीजिए आप। और सबसे जो गंभीर बात है, Bhilwara में एक प्राइवेट हॉस्पिटल में जो डॉक्टर थे वो खुद पॉजिटिव आए हैं। तो जब डॉक्टर पॉजिटिव आता है तो बहुत खतरनाक स्थिति होती है कम्युनिटी स्प्रेडिंग की। उन्होंने कितने लोगों को देखा है, कितने लोग उनके टच में आए हैं, वहां से दो सौ तिरपन लोग हैं हॉस्पिटल के, उन लोगों को कितनों लोगों को संक्रमण हुआ है। इसीलिए Bhilwara में कर्फ्यू लगाया गया। Bhilwara के बॉर्डर सील करने की बात की गई है। दूसरे जिलों से वहाँ लोग नहीं जाएं और वहाँ के लोग दूसरे जिलों में नहीं जाएं, इस बात के डायरेक्शन जारी किए।
व्यापारी बंधुओं से निवेदन है कि अपने अपने व्यापारिक प्रतिष्ठान बंद कर कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव में जिला प्रशासन का पूर्ण मदद करें। जिला प्रशासन द्वारा व्यापार मंडल से वार्ता के अनुसार छह बजे का समय व्यापार व्यापारिक प्रतिष्ठान बंद करने के लिए निर्धारित किया गया है। अपने परिवार के हित के लिए, अपने स्वयं के हित के लिए व्यापारिक प्रतिष्ठान बंद कर अपने अपने घरों हेतु सभी व्यापारी प्रस्थान करें।
अरे बंद कर रहा ना।
व्यापारी बंधुओं से निवेदन है कि अपने अपने व्यापारिक प्रतिष्ठान बंद कर जिला प्रशासन द्वारा चलाए जा रहे कोरोना संक्रमण से बचाव में पूर्ण मदद करें। व्यापारी बंधुओं से निवेदन है ये क्लोथिंग स्टोर अंदर
इधर से उनको बोलो।
अपने स्वयं के स्वास्थ्य के लिए, अपने समाज के हित के लिए, अपने परिवार के हित के लिए अपने अपने घर जाकर जाकर।
ग्राम पंचायत ने माइक से करवाई मुनादी, दुकानदारों से की दुकानें बंद करने की अपील। कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के किए जा रहे हैं प्रयास। आज gogunda ग्राम पंचायत की ओर से माइक व लाउड स्पीकर के माध्यम से कस्बे में मुनादी करवाई गई, जिसमें दुकानदारों से अपने प्रतिष्ठान बंद करने की अपील की गई। ग्राम विकास अधिकारी जीवन सिंह देवड़ा ने बताया कि कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए ये कदम उठाया गया है। उन्होंने कहा कि लाउड स्पीकर के माध्यम से लोगों को कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव की जानकारी अभी दी गई।
तो आप दूसरों से दूरी बनाए रखें। ऐसे लक्षण दिखने पर तुरंत तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। अस्पताल में आप अपने मुंह पर मास्क या रुमाल जरूर रखें। अधिक जानकारी के लिए स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक हेल्पलाइन है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह। अपनी सुरक्षा के लिए हमारी मदद कीजिए।
आज gogunda कस्बे के एस बी आई शाखा में कोरोना वायरस के संक्रमण के बचाव के लिए बैंक में आए ग्राहकों के साबुन से हाथ धुलवाए गए। बैंक स्टाफ मदन जोशी ने बताया कि जहां सरकार कोरोना वायरस के संक्रमण को लेकर गंभीर है, वहीं कोरोना वायरस के बचाव के लिए आज gogunda बस स्टैंड की एस बी आई शाखा में आए सभी ग्राहकों को गेट पर रोककर साबुन से हाथ धुलवाए गए, फिर बैंक के अंदर जाने दिया गया। वहीं कर्मचारियों द्वारा संक्रमण से बचाव के उपाय भी बताए गए। एस बी आई की इस पहल को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने भी इन कर्मचारियों की सराहना की है। gogunda में आने वाली ट्रैवल्स बसों की सवारियों का किया जाएगा स्वास्थ्य परीक्षण, जिला कलेक्टर ने जारी किया आदेश। जतन संस्थान ने उठाया था ये मुद्दा। आज जिला कलेक्टर आनंदी ने एक आदेश जारी किया है, जिसमें रोजाना सूरत और गुजरात के अन्य शहरों से जिले के विभिन्न कस्बों में आने वाली ट्रैवल्स बसों की सवारियों की जांच की जाएगी। आपको बता दें कि gogunda उपखंड क्षेत्र से रोजाना दस से पंद्रह बसें अकेले सूरत शहर में जाती है। वहीं ये बसें रोजाना अप डाउन करती है। इन बसों में क्षेत्र के सैकड़ों लोग यात्रा करते हैं। कोरोना वायरस के चलते सूरत से प्रवासी लोग वापस लौट रहे हैं। ऐसे में बसें सवारियों से खचाखच होकर सुबह पाँच बजे से नौ बजे के बीच gogunda क्षेत्र में आती है। क्षेत्र में काम कर रही जतन संस्थान के द्वारा ये मुद्दा उठाया गया है, जिस पर संज्ञान लेते हुए जिला कलेक्टर ने चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग को आदेशित किया है कि वह इन बसों में आने वाली सवारियों के स्वास्थ्य की जांच करें। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की टीमों द्वारा सुबह पाँच बजे से नौ बजे के बीच आने वाली ट्रैवल्स बसों में सवारियों का स्वास्थ्य परीक्षण किया जाएगा।
ए भाई सब्सक्राइब करो Daily Rajasthan चैनल को।
आप सभी Daily Rajasthan चैनल को सब्सक्राइब करो।